Hello friends, welcome to my channel trade with pride. देखते हैं मार्केट में कल क्या हो सकता है और हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो पहले शुरू करते हैं बैंक निफ्टी से। तो बैंक निफ्टी काफ़ी लाइक अभी जो चल रहा है वो ठीक ही चल रहा है, और कल के दिन अगर थोड़ा एक कंडीशंस है, अगर कुछ कंडीशन कल के दिन मीट हो जाता है then हम लोग को मंडे के दिन से मतलब नेक्स्ट वीक हम लोग को एक ट्रेंडिंग मार्केट भी मिल सकता है। तो जैसे कि अभी यहाँ पर देख रहे हो अच्छे से होल्ड कर रहा है खुद को। तो अगर मार्केट यहाँ पर होल्ड करता है तो हम हम लोग फिफ्टीन मिनट्स में देखेंगे कैसे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं उसको। तो कैसे अगर कैसे रहने से मार्केट हम लोग को नेक्स्ट वीक ट्रेंडिंग मिल सकता है, तो हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट थिंग रिमेंबर कि मार्केट को कल जो भी हो जाए, मार्केट कल इस रेंज को नहीं तोड़ना चाहिए। एट हंड्रेड राउंड फिगर पकड़ लो, forty five thousand eight hundred, eight hundred के नीचे मार्केट कल क्लोज नहीं देना चाहिए और आना भी नहीं चाहिए, ठीक है। और ऊपर मान मार्केट कल भी अगर थोड़ा साइडवेज रहे, थोड़ा नीचे भी इस फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास भी क्लोजिंग they then also okay, हाँ कोई दिक्कत नहीं उसमें भी। अगर इस इस रेंज में भी अप मतलब क्लोज दे तब भी कोई दिक्कत नहीं। और मार्केट कल मान लो कि थोड़ा गैप अप दे के then थोड़ा नीचे भी आ जाए तब भी दिक्कत नहीं, इस रेंज पे रहने से भी दिक्कत नहीं है। मतलब forty five thousand eight hundred से लेकर कल के दिन अगर forty five six thousand five hundred six hundred के रेंज में मार्केट क्लोज होता है, इस रेंज में अगर मार्केट कहीं पर भी क्लोज होता है तो हम लोग को नेक्स्ट वीक एक अपसाइड मोमेंटम मिल सकता है और अच्छा खासा डायरेक्शनल मूव मिल सकता है, ट्रेंडिंग मूव मिल सकता है नेक्स्ट वीक को। लेकिन अभी कल हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं, तो नेक्स्ट वीक क्या होगा तो हम लोग वीकली एनालिसिस में बात करेंगे। तो हम लोग कल के लिए देखते हैं कल कैसे ट्रेड कर सकते हैं। कल देखो, कल ये सब रेंज में जैसे बात कर चुका हूँ, काफ़ी बार टेस्ट कर चुका है, तो इसमें अभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अभी हम लोग को कल कैसा ट्रेड मिल सकता है, कल हम लोग अगर फोर्टी सिक्स थाउजेंड या फोर्टी सिक्स थाउजेंड फिफ्टी इस रेंज से लेके इस रेंज में मार्केट कहीं पर भी ओपन हो तो मार्केट हो सकता है एक आपका अप मूव दे, इस रेंज को क्रॉस करके एक अप मूव दे, ठीक है। क्रॉस करते हैं हम लोग को टू फिफ्टी लेवल के सब रेंज क्रॉस क्रॉस करते हैं हम लोग को एक अच्छा खासा ऊपर की तरफ मूव मिल सकता है, ठीक। लेकिन कल याद रखना कल फ्राइडे है, तो कल हो सकता है सेकंड हाफ में थोड़ा सा रिवर्सल्स भी आए, ठीक है। फ्राइडे के दिन अक्सर होता है कि अगर ऊपर जा रहा है मार्केट तो सेकंड हाफ में थोड़ा सा रिवर्सल्स भी आए, और अगर डाउन जाता है तो सेकंड हाफ में रिवर्सल आता है। तो कल अगर ऊपर जाता है, फर्स्ट हाफ में अगर ऊपर चला जाता है then हो सकता है कि थोड़ा आपका रिवर्सल्स भी नेक्स्ट हाफ में आए। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इस रेंज को कल तोड़ना नहीं चाहिए, बस यहाँ पर भी मार्केट क्लोज हो कोई दिक्कत नहीं है कल के दिन, ठीक है। और कल के दिन में भी मैं ज़्यादा इतना एग्रेसिव नहीं हूँ, इतना आ, मतलब ऊपर की तरफ मूव होगा, हो सकता है कभी कभी ट्रेंडिंग हो सकता है, तो हम लोग डिस्कस करते हैं पहले। कभी कभी फ्राइडे के दिन भी ट्रेंडिंग हो जाता है। तो forty six thousand two hundred three hundred से लेके फोर्टी सिक्स थाउजेंड फिफ्टी इस रेंज पे अगर ओपन होता है then हम लोग को क्या करना है, ऊपर की तरफ देखना है, ऊपर की तरफ ट्रेड मिल सकता है हम लोग को। अगर ऊपर ब्रेक करता है, टू हंड्रेड लेवल ब्रेक करता है फिर से टू फिफ्टी से लेवल ब्रेक करता है तो हम लोग को टारगेट मिल सकता है forty six thousand four hundred पहला target, forty six thousand four hundred, four fifty, five hundred इस तरह का टारगेट पहला मिल सकता है। Then हम लोग थोड़ा अगर फ्लो फ्लो में निकल जाता है कि जैसे कि बोला मैंने कि फ्राइडे को कभी कभी टर्निंग हो सकता है, तो हम लोग को थोड़ा बड़ा टारगेट भी मिल सकता है, forty six thousand seven hundred eight hundred भी कल मिल सकता है अगर फ्लो फ्लो में निकल जाता है तो। अगर मार्केट अभी इनकेस गैप अप दे दिया, बहुत बड़ा गैप अप दे दिया, forty six thousand four hundred five hundred इस रेंज में गैप अप दे दिया, दो सौ तीन सौ पॉइंट का गैप अप दे दिया, तब हम लोग को क्या करना है, तब हम लोग को क्या करना है कि हो सकता है फर्स्ट थोड़ा सा ओपन होने के बाद ओपन होने के बाद एक हो सके एक स्पाइक लगाए, स्पाइक लगाने के बाद फिर थोड़ा सा मार्केट नीचे की तरफ आए और मार्केट कहीं पर ऐसा करके जिगजैग करके क्लोज कर दे, ऐसा भी हो सकता है, कल पॉसिबिलिटीज़ है। क्योंकि अभी फ्राइडे के दिन मार्केट फ्राइडे से पहले मार्केट काफ़ी मूव कर चुका है, यहाँ से लेके आपका बारह सौ चौदह सौ पॉइंट मूव कर चुका है। तो अभी कल के दिन अगर फिर से मूव ऊपर की तरफ गैप अप हो जाता है तो हो सकता है मार्केट थोड़ा सा पहले स्पाइक लगा दे या फिर पहले ही हाफ मतलब पहले मिनट से थोड़ा सा नीचे आने की कोशिश करे, then sideways रह जाए दिन भर, तो वो चलेगा। क्योंकि कल बहुत बड़ा गैप अप देने से मुझे नहीं दिखता है कि ऊपर फिर से जाने वाला है। हो सकता है सेकंड हाफ में फिर ऐसा रेंज करके थोड़ा सा आप जिगजैग करें, जैसे आज जैसे ही जिगजैग टाइप का ही किया, पहले नीचे आया फिर ऊपर किया, लेकिन देखो इतना क्लीन मूव नहीं था, यहाँ पर कितना स्पाइक कितना स्पाइक्स, यहाँ पर भी स्पाइक्स, ठीक है अभी हम लोग बाइंग दिख रहा है, लेकिन कल के दिन फ्राइडे है तो सब कोई चाहेगा कि पोजीशन स्क्वायर ऑफ करके प्रॉफिटेबल पोजीशन होगा तो स्क्वायर ऑफ करके जाना पसंद करेगा। कोई अगर यहाँ से भी बाइंग करके रखा होगा तो इतना दूर तक वो वेट नहीं करेगा, फिर मंडे को क्या हो सकता है क्योंकि वीकेंड है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि कल बहुत ज़्यादा अप मूव देना चाहिए। कल अगर गैप अप देता है तो हो सकता है स्लाइड करें, then zigzag करके इसी रेंज में क्लोज हो जाता है, ओके हम लोगों के लिए कोई दिक्कत नहीं है। बहुत बड़ा गैप डाउन दे दिया तो तब थोड़ा सा मामला बिगड़ सकता है। बहुत बड़ा गैप गैप डाउन मतलब forty five thousand nine hundred के नीचे अगर गैप अप दिया, forty five thousand nine hundred के नीचे, तब जाके मामला बिगड़ सकता है। मतलब तीन सौ पॉइंट का गैप डाउन देने से ही मामला बिगड़ेगा। इसके ऊपर रहने से मुझे नहीं लगता इतना कुछ खास प्रॉब्लम होगा, अगर ऊपर स्टे करना चाहिए। और जैसे कि हम लोग ने बताया कि forty five thousand eight hundred किसी भी हालत पर टूटना नहीं चाहिए, एट हंड्रेड टूटने से मार्केट में फिर बेयरिशनेस आ सकता है, हो सके कल या फिर मंडे को जो भी हो। अभी निफ्टी देखते हैं, निफ्टी में भी सेम, निफ्टी में कुछ खास वैसे ही रहा जैसे कल हम लोग ने बात किए थे कि इसको अगर तोड़ेगा इस लेवल को तोड़ने से तो फिर जैसे कि ये सब टेस्ट हो चुका है तो इस इस लेवल के ऊपर जैसे तोड़ेगा आया, देखो पहले हम गैप अप देने के बाद नीचे आया ना, फिर इसको तोड़ा, फिर साइडवेज रहा, फिर गया। यहाँ पर भी आपको एक पोलैंड फ्लैग टाइप का मिल रहा होगा, अगर ऐसा करके ड्रॉ करेंगे तो पोलैंड फ्लैग मिल जाएगा। तो पोलैंड फ्लैग का ब्रेकआउट मिलने से इस कैंडल में एक कैंडल में जो मूव हुआ हुआ, अब बाकी इसके बाद और कुछ मूव नहीं हुआ। पहले दो तीन कैंडल में मूव हुआ, then last में एक ही कैंडल में ज़्यादा मूव हुआ।
तो कल हम लोग कैसे इसको कर सकते हैं, सेम रहेगा। अभी इसको किसी भी हालत पे फोर्टी फाइव थाउजेंड और twenty one thousand eight hundred को तोड़ना नहीं चाहिए, एट हंड्रेड इस जोन को तोड़ना नहीं चाहिए किसी भी हालत पे। हम्म अभी कल अगर मान लो मार्केट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होता है twenty one thousand nine fifty से लेकर twenty one thousand eight fifty या एट सेवेंटी एट एट्टी इस लेवल पर ओपन होने से भी हम लोग का अगर ऊपर से इसको ब्रेक करता है then हम लोग का ट्रेड मिल सकता है ऊपर की तरफ। और पहला टारगेट हो जाएगा राउंड फिगर में twenty two thousand, round figure भी क्रॉस कर सकता है लेकिन ट्वेंटी टू थाउजेंड पहला हम लोग का टारगेट हो जाएगा। ज़्यादा बड़ा टारगेट तो नहीं दिख रहा है। और फिर हो सकता है कि twenty two thousand one hundred तक भी मिल जाए। लेकिन देखो कल फ्राइडे है तो मैं जैसे बता रहा हूँ बहुत नीचे से ऊपर गया है, तो अभी हो सकता है कि थोड़ा बहुत मार्केट में एक कल अगर गैप अप होने से भी थोड़ा बहुत हो सकता है पहले थोड़ा सा हाफ में ऊपर जाए, then नीचे लास्ट हाफ में यहाँ पर आके कहीं पर क्लोज कर दे, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि मार्केट दो दिन से कंटिन्यू मूव कर रहा है। तो हम लोग कल अगर बहुत बड़ा गैप अप दिया तो हम लोग थोड़ा सा एक स्कैल्पिंग टाइप का ऐसा टाइप का ट्रेड ले सकते हैं नीचे की तरफ। और अगर मान लो गैप अप देखे फिर ऊपर गया then हम लोग थोड़ा सा प्राइस एक्शन देखेंगे। अगर हम लोग को फाइव मिनट में कुछ भी ब्रेकडाउन मिल रहा है तो हम लोग ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि कल फ्राइडे है तो फिर लास्ट में थोड़ा सा डिप मिल सकता है। और ट्रेंडिंग होने से तो हम लोग डिस्कस कर ही लिया कि अगर फ्लो फ्लो में जाता है तो जाने देंगे, twenty one thousand one hundred तक का भी हम लोग को टारगेट मिल सकता है कल के दिन अगर ट्रेंडिंग हो गया तो। और डाउन साइड में सेम है, गैप डाउन दिया तो बहुत बड़ा, तो फिर एट फिफ्टी के नीचे गैप डाउन दिया तभी हम लोग को टेंशन में आने की ज़रूरत है। इसके ऊपर ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं। एट फिफ्टी एट हंड्रेड के नीचे एट हंड्रेड पकड़ लो, एट हंड्रेड के नीचे अगर गैप डाउन देता है तब जाके हम लोग को टेंशन वाली बात है, मतलब हंड्रेड पॉइंट्स ऊपर। और जैसे बैंक निफ्टी में ऑलमोस्ट तीन सौ पॉइंट के ऊपर अगर गैप डाउन देता है तो। और बाकी कुछ फ्लैट ओपन होने से जैसा जैसा करना है बैंक निफ्टी में सेम, और बहुत बड़ा गैप अप देने से बहुत बड़ा गैप डाउन देने से हम लोग बात कर चुके हैं अभी। तो कल है सेंसेक्स का एक्सपायरी, तो उसका भी हम लोग बात कर लेते हैं। क्या सेंसेक्स भी सेम निफ्टी की तरह ही चार्ट है और कुछ खास इसमें है नहीं, सेम निफ्टी की तरह चार्ट है तो इसमें कुछ ऐसा खास नहीं है, तो हम लोग भी सेम उसको ट्रेड कर सकते हैं। मैं सेंसेक्स का क्यों बताता हूँ, क्योंकि सेंसेक्स में क्या होता है आपका ना, अगर आप लोग ऑप्शन बाइंग करते हो तो बहुत अच्छा है, क्योंकि बहुत जल्दी मूव करता है ऑप्शन उसका। हाँ बहुत वियर्ड मूव करता है I know, but क्या होता है कभी कभी आपको अगर मान लो सेंसेक्स फाइव हंड्रेड पॉइंट्स का और सॉरी फाइव हंड्रेड पॉइंट्स का अगर मूव कर लिया तो आपका प्रीमियम पाँच सौ छः सौ पॉइंट बढ़ जाता है, मतलब जितना पॉइंट्स का वो मूव करता है प्रीमियम उतना बढ़ जाता है। तो इतना बड़ा इंडेक्स में भी पाँच सौ पॉइंट मूव करना कोई बड़ी बात नहीं थी, आपका प्रीमियम सोचो पाँच सौ छः सौ पॉइंट भी बढ़ सकता है। मैं एक दिन देखा कि सेंसेक्स गिरा सात सौ पॉइंट्स, मतलब मैंने ट्रेड किया था सात सौ पॉइंट सेंसेक्स गिरा, then मेरा प्रीमियम बारह सौ रुपये बढ़ गया, मतलब मैं सात सौ पॉइंट्स वही खुद ही गिरा लेकिन मेरा प्रीमियम बारह सौ पॉइंट्स बढ़ गया, सडन गिरा, मतलब सात सौ पॉइंट्स। होता है ना कभी सडन जो ये सब बड़े बड़े कैंडल जो बनाते हैं, इन सब कैंडल्स में आपको सेंसेक्स में अच्छा खासा मिल जाएगा, एक कैंडल में आपका प्रीमियम तीन चार गुना हो जाएगा।
तो ट्रेड करना, लेकिन उसमें थोड़ा सा लिक्विडेशन का प्रॉब्लम है, मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी करने से तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, लेकिन छो, छोटा मोटा दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ क्वांटिटी करने से कोई दिक्कत वाली इतना बात नहीं, इतना लिक्विडिटी है। हाँ, तो अगर सेंसेक्स में कैसे ट्रेड कर सकते हो, तो कल सेम जैसे कि बताया, फ्लैट ओपन हो, इस रेंज के अंदर ओपन हो, then इसको तोड़े seventy two thousand two hundred तोड़े, then हम लोग को ट्रेड मिल सकता है for the target of first target seventy two thousand four hundred ऐसा मिल सकता है। Then हो सकता है कि हम लोग को seventy two thousand eight hundred तक का भी लेवल मिल जाए कल के दिन, अगर फ्लो फ्लो में निकलता ट्रेंडिंग हो जाता है तो। और अगर बहुत बड़ा गैप डाउन दे दिया तो सेम निफ्टी की तरह करना है, बहुत बड़ा गैप डाउन देने से हो सकता है पहले एक रिवर्सल्स they, then बाद में इसको तोड़े, बहुत बड़ा गैप डाउन देने से, ठीक है। और बहुत बड़ा गैप अप देने से भी हम लोग को वो करना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा हो सकता है नीचे आके फिर रेंज बनाए। अगर मैं इस एक्सपायरी के लिए इसके इस, उसको डिस्कस ऐसे कर रहा हूँ, अगर मान लो कि रेंज बनाए, फिर पहले गैप अप दे दिया बहुत बड़ा, then थोड़ा सा नीचे आए, then range बनाए, then second half में इसको तोड़ रहा है, तो हो सकता है हम लोग को डे हाई के आसपास जाके ये क्लोज करें, या उसको भी तोड़ के थोड़ा ऊपर जाके फिर मतलब यहीं पर कहीं पर क्लोज करें, ऐसा हो सकता है। इसलिए अगर आ, बहुत बड़ा गैप अप दे दिया तो हो सकता है साइडवेज आके यहाँ पर ट्रेड करें, then फिर इसको सेकेंड हाफ में ब्रेक करें। और सेंसेक्स में मुझे ऐसा दिख रहा है। और जैसे कि हम लोग ने निफ्टी में बात किया, बैंक निफ्टी सेम करना है आपको। अगर बहुत बड़ा गैप अप देता है तो नीचे आके थोड़ा सा मूव कर सकता है। मैं उन सब इंडाइसेस में क्यों बात नहीं, क्योंकि मैं एक्सपायरी में ज़्यादा ध्यान देता हूँ, जैसे मैं एक्सपायरी वाला इंडाइसेस में थोड़ा सा ये वाला बात करता हूँ कि सेकेंड हाफ में आप लोग कोशिश करना कि मूव मिले। जैसे कि आज भी देखो ये वाला जो मूव इसमें आपका निफ्टी का ये वाला मूव, अगर इस पंद्रह मिनट का मूवी कोई पकड़ा होगा ना, ये पंद्रह मिनट का मूवी अगर कोई पकड़ा होगा और इसमें आपको क्लियर दिख रहा था, मैं आपको पाँच मिनट में दिखाता हूँ। ये देखो क्लियर कैसा एक पेनन टाइप का भी पैटर्न बना रहा था, पाँच मिनट में अगर देखोगे आप, ऐसे एक पेनन टाइप का भी पैटर्न बना रहा था, एक पेनन बना रहा था, पेनन उसको सॉरी क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल ट्रायंगल, हाँ सिमेट्रिकल ट्रायंगल बना रहा था। तो सिमेट्रिकल ट्रायंगल देखो इसका आप जैसे ब्रेक हुआ, यहाँ पर ब्रेक होने के बाद थोड़ा रुका भी, जैसे ब्रेक हुआ देखो दो कैंडल में आपका प्रीमियम आपका एट the money का डबल हो गया था, ठीक है। तो इसलिए वो सब चीज़ों में आपका अगर बाकी आप बैंक निफ्टी का देखोगे तो आपका प्रीमियम ज़्यादा बढ़ा नहीं होगा, क्योंकि उसमें गामा ब्लास्ट नहीं होता है। क्योंकि ये क्यों हुआ था कि यहाँ से देखो ये मूव किया, then थोड़ा इसको रुकना था तो रुका तो ठीक है, इसके बाद जब ब्रेक किया तब इसको अच्छा खासा मूव मिल गया, एक दो कैंडल में आपका हो गया। तब लालच नहीं करना चाहिए, बहुत लोग यहाँ पर रुके रहेंगे, लालच करेंगे कि हाँ चलो ठीक है और बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ पर जब आपको एक कैंडल जब मिल गया कि एक कैंडल थोड़ा सा होल्ड कर रहा है, फ्लो फ्लो में ज़्यादा तो ठीक है, एक कैंडल होल्ड कर रहा है तो आपको निकल जाना चाहिए था। मैं मोस्टली ऐसे ट्रेड करता हूँ एक्सपायरी के दिन, जब कैंडल होल्ड करने लग जाता है मैं निकल जाता हूँ, क्योंकि एक्सपायरी के दिन बहुत जल्दी प्रीमियम गलता है, तो जल्दी निकलना जल्दी घुसना इंपॉर्टेंट है। तो ठीक है, तो कल के लिए देखते क्या होता है कल, उसके बाद हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि वीकली मुझे कैसा दिख रहा है, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।